हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Poco X6 Android mobile phone में आप अपने Bluetooth की keeps stopping problem को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। देखिए दोस्तों, जब भी हम अपने मोबाइल फ़ोन का Bluetooth जो है, मोबाइल फ़ोन का Bluetooth हम किसी भी दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्ट करते हैं ना, तो हमारे Bluetooth वाले पेज पे जो है keeps stopping लिखा हुआ आ जाता है। तो इस Bluetooth की keeps stopping problem को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले Bluetooth को बंद कर देना है और यहाँ पर जो है आपको अपने मोबाइल फ़ोन को एक बार रिबूट करना है। फ़ोन को रिबूट करने के लिए फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। आपका ये पेज आता है, इसमें जो बीच वाला बटन है ना, इसे नीचे की तरफ सरकाना है रिबूट की तरफ, ठीक है। इससे आपका फ़ोन जो है ऑटोमेटिक स्विच ऑफ होकर ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रिबूट करने से ही होता है हमारे फ़ोन के android सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो वो सॉल्व हो जाती है, ठीक है। अगला काम ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि अपडेट है या नहीं है। इसके लिए पहले मोबाइल फोन का इंटरनेट आप चालू कीजिए, इसके बाद फोन का सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर ये अबाउट फोन के सामने यहाँ पे अगर कोई भी अपडेट का बटन दिखाई देता है तो उसे आपको अपडेट पे टैप करके अपने फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, ठीक है। अब देखिए अगला काम करना क्या है, आपको अपने Bluetooth का ना डेटा क्लियर करना है। कैसे, देखिए आप अपने मोबाइल फोन का जो गूगल फाइल का ऐप होता है ना, इस गूगल फाइल के ऐप को ओपन करना है। तो आपका ना ये पेज आता है ना, इसमें आपको नीचे है ना ये ब्राउज का जो ऑप्शन है, ब्राउज का ये जो बीच वाला ऑप्शन है, इसे टैप करना है। तो आपका यही वाला पेज आएगा। इसमें आपको ये जो ऐप्स लिखा हुआ दिखाई दे रहा है, ऐप्स पे टैप करना है, ठीक है। अब इसके अंदर आपको सबसे ऊपर यह सिस्टम ऐप्स पे टैप करना है, ठीक है। अब ये वाला पेज नीचे आएगा तो आपको यहाँ पे ना नीचे की साइड में ये ऑप्शन मिल जाएगा Bluetooth का। Bluetooth के सामने जो थ्री डॉट का ऑप्शन है, थ्री डॉट पे टैप करना है। तो आपका एक छोटा सा पेज ओपन होगा, इसमें आपको ऐप इन्फो पे टैप करना है, ठीक है। आपका ये वाला पेज आएगा Bluetooth का ऐप इन्फो का पेज, इसमें आपको स्टोरेज पे टैप करना है। इसके अंदर आपको नीचे की साइड एक क्लियर डेटा पे टैप करना है, ठीक है। आपका एक पेज आएगा ना, इसमें आपको <clears throat> पहले ना क्लियर कैच का ये ऑप्शन टैप करना है। अब आपको इसे ओके करना है। आपका ये कैच के सामने वाला डेटा जीरो हो जाएगा। इसके बाद आपको नीचे दोबारा से क्लियर डेटा पे टैप करना है, ठीक है। आपका ये पेज आएगा डिलीट ऑल डेटा का, इसे आपको ओके करना है। इस बार आपका यूजर डेटा के सामने वाला डेटा आपका जीरो हो जाएगा। इस तरीके से आपको जो है ना अपने Bluetooth का डेटा क्लियर कर देना है, ठीक है ना। अब देखिए अगला काम आपको करना क्या है, आपको अपने मोबाइल फोन की ना नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करना है। इसके लिए आपको है ना मोबाइल फोन का ना सेटिंग पेज ओपन कर लेना है, ठीक है। सेटिंग पेज के अंदर आपको सबसे ऊपर ये सर्च सेटिंग का ये ऑप्शन आपको टैप करना है। यहाँ पे आपको सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है, ठीक है। तो आपको नीचे की साइड ये ऑप्शन शो हो जाएगा reset wifi mobile and Bluetooth, इसे ऑप्शन को टैप करना है। आपको जो है इस वाले पेज में जो तीन सेटिंग दिखाई दे रही है ना, वाईफाई मोबाइल डेटा Bluetooth, ये तीनों सेटिंग आपकी मोबाइल फोन की नेटवर्क सेटिंग के साथ रीसेट हो जाती है। आपको नीचे की साइड इसे रीसेट सेटिंग पे टैप करना है। अब आपको इसे ओके कर देना है। आपको नीचे यहाँ पे थोड़ी देर में लिखा हुआ आ जाएगा, ये देखिए network setting have been reset. इस तरीके से फोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट कर देना है, ठीक है। तो दोस्तों इस, इस वीडियो में मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज करने हैं, इससे आपके Bluetooth की जो keeps stopping की प्रॉब्लम है आपकी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है।